अपने आप को खुश नसीब मतलब समझ रहे सौभाग्यशाली कि हमको जय श्री राम भगवान चंद्र जी की मतलब नगरी में काम करने का मौका मिला।
हाँ,
और सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमें ayodhya में काम करने का मौका मिला, यह हमारा सौभाग्य है। यहाँ इस जगह पर पैसे कोई मायने नहीं रखता।
देख
मोदी से नाराज है तो भाई मोदी से नाराज रहो ना, भगवान से क्या नाराज है?
बता रहे हैं हमें निमंत्रण नहीं मिला तो कैसे जाए।
तो निमंत्रण क्या है, यहाँ पे थोड़ी शादी है किसी के।
akhilesh yadav को निमंत्रण दिया गया फिर भी नाराज हो गए।
अरे akhilesh yadav का क्या है, उनका क्या है बताओ ना। akhilesh yadav का क्या है, किस हिसाब से निमंत्रण दिया जाए? भगवान के आने के लिए किसी के निमंत्रण थोड़ी दिया जाता है।
इस वक्त हम मौजूद हैं प्रभु श्री रामचंद्र की नगरी ayodhya में। जब प्रभु श्री रामचंद्र जी 14 साल बाद वनवास काट के ayodhya में आए थे, जिस तरीके से ayodhya को सजाया गया था उसी तरीके से ayodhya को इस समय सजाया जा रहा है। कहाँ से हैं आप?
महोबा जिला, यूपी 95।
यूपी 95 महोबा से हैं ये भाई। और ये काम आप कर रहे हैं, चित्र बना रहे हैं, यहाँ पे डिजाइन बना रहे हैं। डिजाइन के जैसे आप डेली का लेते हैं या फिर आप लोगों का ठेका हुआ है?
ये ठेका है हमारा पूरा, इसका अगला फ्लाईओवर है, हम एक साथ काम लेते हैं ठेका वगैरह।
हाँ, एक दिन का कितना मिलता है आप लोगों का?
हाँ, एक दिन का तो नहीं, मगर हम हमारा ग्रुप है संघर्ष आर्ट ग्रुप, हम एक हाथ ठेका लेते हैं, जितना हमारा बच जाता है हम सारे लोग मिल बांट के अपना घर की तरह खा लेते हैं ये।
अच्छा, सिर्फ ये ब्रिज पर ही आप लोग डिजाइन बना रहे हैं या और शहर में जैसे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं और जहाँ बड़े बड़े पोस्टर लगे हुए हैं?
हाँ हाँ, ऑलराउंडर किसी चीज़ पे भी हमसे कुछ भी करा लो, ऑलराउंडर मतलब कुछ भी कर सकते हैं हम। ये ब्रिज वगैरह, दीवार वगैरह, होटल, स्कूल वगैरह, हर चीज़ में काम करते हैं।
कैसा लग रहा है प्रभु श्री रामचंद्र की नगरी में काम करके आप लोग?
हमें बड़ी खुशी है कि हमें ऐसा पावन अवसर मिला कि हम ayodhya नगरी में हमें काम करने का बहुत सुंदर हो रहा है कि हमें अच्छा लगा।
हाँ, ये श्री रामचंद्र जी के जो मंदिर की स्थापना किया जाएगा 22 तारीख को, इससे आप खुश हैं?
हाँ हाँ, बहुत खुशी की बात है कि हमारे जो मतलब राम जी का मंदिर उसका उद्घाटन होने जा रहा है। और वीरेंद्र वीरेंद्र वर्मा,
आपका नाम क्या है? वीरेंद्र क्या? वीरेंद्र वर्मा। आप महोबा से आए हुए हैं, तो वहाँ पे जैसे किसी ने आपको लोगों को कैसे आप लोगों से संपर्क किया गया? आप लोगों से किसी ने बुलाया था या बुक किया था कहीं से जाके?
हमें हमारा जो ऊपर का सीनियर है ना, हम उनने हमको बुलाया।
हाँ, अच्छा, चलिए, ये देखिए महोबा से आए हुए थे वीरेंद्र वर्मा जी थे।
हाँ।
भैया आपका घर कहाँ है?
जी, मैं
उधर देखिए, उधर मुड़ जाइए।
महोबा जिला से हूँ जी। मैं जी अंकित वर्मा।
महोबा जिला से। कैसा लग रहा है काम करके यहाँ पे?
बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं आपका और आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप हमारी मेहनत को और हमारे काम को लोगों को दिखा रहे हैं, पहुँचा रहे हैं। और यहाँ के लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने हमें अवसर दिया श्री राम जन्मभूमि पे काम करने का, उनके कार्य में अपना सहयोग देने का।
कुछ लोग नाराज हैं ram Mandir से, उनके लिए क्या कहेंगे आप?
उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि वो जो है उनकी सोच बहुत ही गलत है, वो अपनी जगह बिल्कुल गलत है। वहाँ पर जो भी बनना था वो तो जो बनना चाहिए था वही बनेगा। और जय श्री राम, जय श्री राम।
कितना मिलता है आप लोग आपको डेली का?
देखिए, हम डेली बेस पे काम नहीं कर रहे हैं, हम दिहाड़ी से कहीं पर भी काम नहीं करते। हमारे ये जो काम चल रहा है ये स्क्वायर फीट के हिसाब से चल रहा है। 45 रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से हम लोग काम कर रहे हैं जी। तो हम लोग क्या है कि हमारा संघर्ष आर्ट ग्रुप है, महोबा जिला से हम लोग आए हुए हैं, आला उदल की नगरी से, बुंदेलखंड से। ये बुंदेलखंड क्या है कि एमपी में भी थोड़ा सा पड़ता है और यूपी में भी थोड़ा सा पड़ता है। कुछ ज़िले एमपी के भी हैं बुंदेलखंड में और यूपी के भी हैं।
यानी रोजगार मिला है आप लोगों का Ayodhya Ram Mandir के भव्य तैयारी के लिए।
जी हाँ, जी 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 हाँ, हम बहुत खुश भी हैं और अच्छा भी लग रहा है हम यहाँ पे काम करके।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप कहाँ से हैं भैया? खड़े हो जाइए थोड़ा से।
महुआ से ही है हम लोग भी।
अच्छा, आप भी महोबा से ही हैं।
हाँ,
आपको कितना मिलता है?
हम सब एक टीम से हैं।
अच्छा, सब लोग टीम ही हो, मतलब ठेका हुआ इसका, जो भी मिलेगा महीने पे मिलता है, जैसे कि डेली आप लोगों को कुछ मिलता है?
नहीं, वो खर्चे वर्चे के ले लेते हैं, बाकी जो काम फाइनल हो जाता है तो वो सब इकट्ठा मिल जाता है।
कैसा लग रहा है आप लोगों को प्रभु श्री रामचंद्र जी के नगरी में ऐसा काम करके?
बहुत खुशी हो रही है कि हमें राम जी की भूमि पर हमें अवसर मिला है काम करने का। हाँ, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, बहुत अच्छा है।
अच्छा है। और जो लोग, कुछ लोग नाराज हैं उनके लिए क्या करेंगे?
तो वो नाराज़ हैं तो वो बने रहें, क्या कर सकते हैं, वो जो होना है वो तो होगा ही।
आप खुश हैं?
हम तो बहुत खुश हैं।
हाँ।
और।
चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप कहाँ से भैया? इधर आइए थोड़ा से, वीडियो बना लीजिएगा, फोटो खींच लीजिएगा। कहाँ से हैं आप?
हम भी साथ में ही है महोबा से।
ये घूंघट तो हटा दीजिए जरा, दिखाई दे।
हम्म।
कहाँ से साथ में हैं आपके?
हाँ, साथ में ही है।
कब से काम कर रहे हैं यहाँ पे?
यहाँ पे लगभग एक महीना होने वाला है।
एक महीना से।
हम्म।
ये पहला ब्रिज है या कितने ब्रिज अभी तक आप लोगों ने पेंट कर दिया है?
पहला ही ब्रिज है और पहले मतलब बंदे कम थे तो उसी हिसाब से हुआ है काम। अब बंदे हो गए हैं।
अच्छा, ये भैया एक मिनट सुनिए, ये जो आप ये चित्र बना रहे हैं इस पे, ये कहाँ का है, किस चीज़ का है?
ये श्री राम जब वन काट करके ayodhya वापस आए थे तो वहाँ पे आप जो देख रहे हैं वो रथ बना हुआ है।
हाँ।
सीता माता और जो है लक्ष्मण जी हैं, सीता माता हैं, सभी लोग वापस लौट के आ रहे हैं। तो ayodhya वासी क्या है कि उनका स्वागत कर रहे हैं और जो ये महल बना है ये ayodhya का ही है।
ayodhya का है। आप थोड़ा आगे चलिए, हम दिखाते हैं। भाई साहब बता रहे हैं कि ayodhya का ही महल है। जब प्रभु श्री रामचंद्र जी वनवास काट के 14 साल बाद आए थे ayodhya में, उस समय जो खुशियां थी, जो सजावट वहां पे किया गया था, उसी प्रकार से सजावट करने की कोशिश की जा रही है। और आप देख सकते हैं ब्रिज पर इतने अच्छे अच्छे प्रिंट बनाए जा रहे हैं। और आगे हम आपको दिखाते हैं तस्वीरें बनाई गई हैं वहाँ पर। अब तस्वीरें तो समझ में नहीं आ रही किसकी हैं, लेकिन हम दिखाने की कोशिश आप लोगों को करेंगे। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं डिजाइन बनी हुई है, अब बस इसको पेंट करना है।
इसकी स्केचिंग हुई है, ये ayodhya वासी है, आप इतना समझ लीजिए, प्रजा है ये।
अच्छा, ayodhya वासी प्रजा है और 22 तारीख को सभी प्रजा पहुंचेंगे।
जी हाँ, ये प्रजा है जी हाँ, बिल्कुल पहुँचेंगे, हम भी पहुँचेंगे और बिल्कुल खुशी है, मन बिल्कुल प्रसन्न है।
खुशी है एकदम। चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देख सकते हैं आप। और ये कौन है भैया, थोड़ा सा बताइए ना। ये ये कोई राजा लग रहे हैं।
ये
आप लोगों तो बताया हो गया होगा कि किसकी तस्वीर है।
मतलब कि ये रथ के चालक हैं ये।
अच्छा अच्छा, और वो बैठे हैं प्रभु, दिखाइए भैया थोड़ा से।
जी
आप देख सकते हैं ऊपर माता सीता और प्रभु श्री रामचंद्र जी बैठे हुए हैं और सारथी उनके हैं। ये जो कहते हैं कि सारथी जो रथ चलाते हैं उनको कहते हैं।
हाँ जी, हाँ सारथी हैं वो, ये सारथी हैं, वो सीता माता हैं, वो श्री राम है।
हाँ।
इनके पीछे एक और फिगर आएगा लक्ष्मण जी का।
अच्छा, अभी लक्ष्मण जी का बनाया जाएगा।
हाँ जी, वो बनेंगे।
चलिए थोड़ा सा हम और आगे बात करते हैं। वहाँ पे, यहाँ पे भी हमारे कुछ भाई लोग हैं। आप देख सकते हैं ayodhya को एकदम कहें तो दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। हम आपसे एक बार फिर बता देना चाहते हैं कि ayodhya को उसी तरीके से सजाया गया था, सजाया जा रहा था जब प्रभु श्री रामचंद्र जी आए थे यहाँ पे 14 साल के बाद, जैसे सजाया गया था उसी प्रकार से सजाया जा रहा है। भैया नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का जो इस तरीके से काम कर रहे हैं ayodhya नगरी के लिए।
नमस्ते भैया जी, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया शुक्रिया।
क्या कहेंगे?
सर सबसे पहले तो मैं कहना चाहता हूँ कि ayodhya में जितनी भी मीडिया टीम है उनका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया कि हम छोटे कलाकारों को उन्होंने छोटे कलाकारों की हस्तकला को लोगों तक पहुंचाने का काम किया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद।
अच्छा, ये आप क्या बना रहे थे?
ये सर फ्लावर है सुंदरीकरण के हिसाब से।
इधर आइए आप, इधर आइए थोड़ा सा। अच्छा, फ्लावर बना रहे हैं ये। और वो पीछे जो प्रभु श्री रामचंद्र जी और माता सीता का तस्वीर किसने आप बनाए हैं या कोई और दूसरे बनाए हैं?
सर मैं संघर्ष आर्ट ग्रुप से हूँ, बुंदेलखंड से, और यहाँ पे जो भी काम हो रहा है मेरी टीम के साथ हम लोग साथ मिलकर काम करते हैं।
कब से कर रहे हैं आप लोग काम?
यहाँ पे लगभग एक महीना हो गया करते करते।
एक महीना हो गया।
जी जी।
कितना मिलता है एक दिन का?
दिन के हिसाब से नहीं करते हम लोग, स्क्वायर फीट के हिसाब से करते हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमें ayodhya में काम करने का मौका मिला, यह हमारा सौभाग्य है। यहाँ इस जगह पर पैसे कोई मायने नहीं रखता।
देखिए भाई साहब कह रहे हैं कि हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि ayodhya जैसे नगरी में प्रभु श्री रामचंद्र जी के नगरी में काम करने का हमें मौका मिला है। पैसे की कोई बात नहीं, ये होता है प्यार, ये होता है प्रभु श्री रामचंद्र जी के लिए प्यार। आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छी अच्छी तस्वीरें बनाई जा रही हैं। थोड़ा सा भैया और आगे चलिए। भैया नमस्कार, घूम जाइए ऐसे थोड़ा से। देखिए भैया पेंट कर रहे थे अभी, ऐसे घूम जाइए थोड़ा से। कहाँ से हैं आप?
सर हम महोबा यूपी से,
इधर इधर थोड़ा सा घूम, जिससे आपका चेहरा दिखाई दे।
महोबा यूपी बुंदेलखंड से।
अच्छा, सभी लोग महोबा यूपी बुंदेलखंड से हैं। कैसा लग रहा है प्रभु श्री रामचंद्र जी के नगरी ayodhya में काम करके?
सर हमको बहुत अच्छा लग रहा है, हम अपने आप को खुश नसीब मतलब समझ रहे हैं, सौभाग्यशाली कि हमको जय श्री राम भगवान चंद्र जी के मतलब नगरी में काम करने का मौका मिला, बहुत खुश है हम।
हाँ, कुछ लोग बड़े नाराज हैं, उनके लिए क्या कहेंगे?
अपनी अपनी श्रद्धा है, किसी को कुछ नहीं हम तो कहना चाहते हैं। हम तो बोलते हैं जय श्री राम, जय श्री राम बोलेंगे, बोलते रहेंगे।
हाँ,
हमें और किसी से आपत्ति नहीं है।
भैया पीछे कह रहे हैं कि हमें बहुत बड़ी खुशी है कि हम ayodhya नगरी में काम कर रहे हैं, हमें पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें बहुत खुशी है, दिल को तसल्ली है कि हम प्रभु श्री रामचंद्र जी के नगरी ayodhya में काम कर रहे हैं।
बिल्कुल हम भी सहमत हैं, मतलब हमें पैसे की जो मतलब वो नहीं है,
लेकिन पेट भी तो है,
पेट भी है, इसके लिए भगवान दे रहा है ना हमको।
<laughs> मेहनत तो आपको ही करनी पड़ेगी।
मेहनत कर रहे हैं तो वो आज उन्हीं की वजह से आज हम लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं उनकी जन्मभूमि में, तो पैसे भी मिल रहे हैं और मतलब उनकी नगरी में काम कर रहे हैं, तो इससे खुशी की मतलब बड़ी कोई बात ही नहीं है।
कैसा लग रहा है आपको प्रभु श्री रामचंद्र जी की नगरी ayodhya में काम करके?
बहुत ही खुशी हो रही है हमको। अभी तक बहुत काम किया हम लोगों ने, बहुत सी जगह काम करने के लिए गए, लेकिन यहाँ जो काम करके फील कर रहे हैं ना, ऐसा कभी कहीं नहीं किया हम लोगों ने।
मतलब उतनी खुशी हो रही है, दिल में एकदम उत्सुकता है कि प्रभु श्री रामचंद्र जी कब आए, 22 तारीख को कब उद्घाटन हो उनका,
हाँ हाँ बिल्कुल, बहुत खुशी हो रही है हमको।
मंदिर बन रहा, अच्छा लगेगा।
हाँ बहुत अच्छा है, जाएंगे भी हम 22 तारीख को भी जाएंगे वहाँ पे।
अच्छा, कब तक पूरा तैयार कर देंगे आप लोग?
ये 18 तारीख को सब फाइनल हो जाएगा।
कंप्लीट 18 तारीख को, 22 को क्योंकि उद्घाटन है।
हाँ हाँ 18 तारीख को। हाँ हाँ, तो 18 तारीख को पूरा काम फाइनल हो जाएगा।
क्या कहेंगे हमारे दर्शकों को, देखने वालों को?
देखने वालों को हम ये कहेंगे कि आप सभी लोग भी 22 तारीख को आइए ayodhya में भगवान श्री राम के मतलब जन्म स्थान पर सभी लोग आए।
आइए। कुछ लोगों को तो निमंत्रण नहीं मिला, बड़ा नाराज है।
नहीं देखिए ऐसा है, भगवान श्री रामचंद्र जी तो अपनी नगरी में आ रहे हैं, तो इसमें
अच्छा, एक चीज बताइए, निमंत्रण की जरूरत है या ऐसी जगह पे प्रभु श्री रामचंद्र की नगरी में बगैर बुलाए जाना चाहिए?
बिल्कुल निमंत्रण की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
नहीं है।
पूरी दुनिया में सबको पता है 22 तारीख को उद्घाटन हो रहा है, भगवान श्री रामचंद्र जी ayodhya में <laughs> आ रहे हैं, तो निमंत्रण की बता सबको पता है, फिर क्यों निमंत्रण दिया जाए?
और वो भी प्रभु श्री रामचंद्र जी तो सबके लिए थे, अब उनको निमंत्रण पर्सनल दिया जाए तब आए, ये तो अच्छी बात नहीं लगती है।
हाँ सबके लिए थे और क्या, बिल्कुल ये तो गलत बात है, बिल्कुल आना चाहिए, सबको आना चाहिए और क्या।
आना चाहिए यहाँ पे। चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर जी, नमस्कार। आइए इधर,
नमस्कार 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 भाई,
कैसा लग रहा है तैयारी देख के?
बहुत बढ़िया लग रहा है भाई, बहुत बढ़िया लग रहा है।
हाँ, छोड़ दीजिए, आप बोलते।
ram Mandir जो बन रहा है, इतना हमारे पूर्वज लोग ने जो यहाँ पे सहयोग किए है, उसके वजह से सब आज जो है मोदी जी की वजह से सहयोग हो रहा है, पूरा फाइनल हो रहा है जो है।
जी जी। लेकिन इस मंदिर से कुछ लोग नाराज हैं, उनसे क्या कहेंगे?
वो नाराज रहे तो उनकी आत्मा जो है अलग है, विचार
प्रभु श्री रामचंद्र जी से क्या नाराजगी? आप अपनी राजनीतिक पार्टियां चलाइए ना।
वो लोग का पहले से ये सब चल रहा है जो है। हाँ, वो लोग को ये सब नहीं करना चाहिए जो है। भगवान से नाराज हो के क्या मतलब निकलेगा?
बिल्कुल नहीं।
कुछ नहीं। वो लोग को मोदी से नाराज है तो भाई मोदी से नाराज रहो ना, भगवान से क्या नाराज है?
बता रहे हैं हमें निमंत्रण नहीं मिला तो कैसे जाए?
तो निमंत्रण क्या यहाँ पे थोड़ी शादी है किसी के।
akhilesh yadav को निमंत्रण दिया गया फिर भी नाराज हो गए।
अरे akhilesh yadav का क्या है, उनका क्या है बताओ ना। akhilesh yadav का क्या है, किस हिसाब से निमंत्रण दिया जाए? भगवान के आने के लिए किसी के निमंत्रण थोड़ी दिया जाता है।
सही, वही हम पूछने वाले थे, क्या ऐसी जगह पे प्रभु श्री रामचंद्र की नगरी ayodhya में आने के लिए निमंत्रण की जरूरत है?
नहीं, नहीं जरूरत है।
ये तो सबके सबके भगवान हैं, यहाँ तो बगैर बुलाए जाना चाहिए।
बगल में लाया जाना चाहिए जो है।
हाँ भैया, क्या कहेंगे, निमंत्रण की जरूरत है?
बराबर बराबर। नहीं नहीं नहीं, भगवान के निमंत्रण क्या जरूरत है?
आप जाएंगे निमंत्रण पे या ऐसे जाएंगे?
बिना निमंत्रण के जाएंगे ना, भगवान के निमंत्रण की जरूरत नहीं है।
हम लोग बम्बे से आए हैं जो है, बम्बे से आए हैं जो है, भगवान के यहाँ सेवा करने के लिए आए हैं।
बॉम्बे से आए।
डायरेक्ट जो गाड़ी लेके आ रहे हैं जो इतना तेल से लेके सब कुछ, हम लोग सेवा करने के लिए आए हैं।
बिल्कुल।
थोड़ी हमको निमंत्रण दिया जो है, बिना बुलाए आए हम लोग।
और बिना बुलाए आए रहे, बिना बुलाए आए।
देखिए, बगैर बुलाए हुए आए हुए हैं, और जो लोग कहते हैं कि निमंत्रण नहीं मिला या
मंदिर का उद्घाटन जो है अभी ये है, उनको क्या शादी में बुलाना है क्या अखिलेश जी को? हाँ, अखिलेश जी को शादी में बुलाना है कि उनको निमंत्रण चाहिए, शादी में आना है? यहाँ भगवान के यहाँ आना है तो क्या निमंत्रण की जरूरत है उनको?
बगैर बुलाए तो आना चाहिए था।
बगैर बुलाना आना चाहिए जो है।
राजनीति अलग है से
अरे राजनीति उनके वंश वाले किए सब, मुलायम सिंह यादव किए, सब लोग किए जो है राजनीति। हाँ, सब जो है जितना से राम भक्ति लोग के ऊपर गोली चलवाए, सब कुछ करवाए। यहाँ थोड़ी ये सब चल रहा है जो है।
अभी भी नाराजगी है।
अभी नाराज तो रहेंगे ना, अभी नाराज रहे इसके लिए तो रहेगा। वो तो कभी सत्ता में आने वाले भी नहीं है दोबारा जो है।
तो एक बात समझ नहीं आती, प्रभु श्री रामचंद्र जी से क्या नाराजगी है? विपक्षी पार्टी से नाराज हो ना, राजनीतिक पार्टियों से नाराज हो।
नाराजगी उनसे, भगवान से नाराज नहीं है, मोदी से नाराज है, yogi से नाराज है वो, yogi मोदी से नाराज है, बाकी थोड़ी कुछ कर रहे जो है।
काम कैसा लग रहा है?
काम एक नंबर, एक नंबर, कोई कमी नहीं है, कोई कमी नहीं है, बिल्कुल
एक नंबर, कोई कमी नहीं है। बिल्कुल। देखिए भैया कह रहे हैं कोई कमी नहीं। बाकी आप सभी लोग
कोई कमी नहीं है। यहाँ पे देख रहा हूँ, हम लोग रात को ही आए हैं जो है, रात को ही आए हैं ram Mandir.
काम बहुत अच्छा हो रहा है, काम में कोई कमी नहीं है।
कुछ काम ऐसा आप लोगों को लगा हो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और yogi आदित्यनाथ का कुछ काम ऐसा है जो कि
कोई काम, सब काम एकदम टकाटक है। ayodhya का जो है नगरी देख रहा हूँ, हम लोग रात से आए हैं, देख रहा हूँ ऐसा जैसे लग रहा है स्वर्ग में आए हैं। हम लोग तो मंदिर के आजू बाजू में घूमते हैं, सबसे खुश हैं, सबसे प्रशासन।
प्रशासन से आप लोग खुश हैं? लेकिन लोग कहते हैं कि सरकार में सुविधाएं भी मिल रही हैं, अच्छी सड़कें भी मिल रही हैं, सब कुछ मिल रहा है, लेकिन प्रशासन थोड़ा जाति कर।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सब फर्स्ट क्लास है, कोई नहीं है।
चलिए, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो देखकर हमारे इन प्यारे भाइयों के लिए एक छोटा सा कमेंट और लाइक जरूर करिएगा। और प्रभु श्री रामचंद्र जी के नगरी की जो हमने तस्वीर दिखाई, आप लोगों को कैसा लगा? और जो लोग यहाँ कह रहे हैं कि हमें निमंत्रण नहीं मिला, हम आएंगे नहीं आएंगे, या जो लोग कह रहे हैं कि निमंत्रण मिला फिर भी नहीं आएंगे, उनके लिए हम कहेंगे कि देखिए, प्रभु श्री रामचंद्र की नगरी है, भगवान सबके लिए है, ना कि किसी पार्टी के लिए है, ना तो किसी एक व्यक्ति के लिए है।
बोलो बोलो जय श्री राम की जय।
तो यहाँ पे आना ज़रूरी है। आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद।